दोस्तों आपने कई व्यक्ति ऐसे देखे होंगे जिनको जांघों के बीच ना बहुत अधिक पसीना आता है। जी हाँ दोस्तों, बहुत अधिक पसीना आता है, उनको ऐसा महसूस होता है कि ना उस साइड बहुत अधिक नमी नमी सी बनी रहती है, जिसकी वजह से उनको Fungal Infection अब हो गया है। चाहे वो पुरुष हो चाहे महिला हो, दोनों ये प्रॉब्लम से आजकल बहुत अधिक फेस कर रहे हैं। क्योंकि आजकल क्या है ना दोस्तों, जीन्स पहनने का ट्रेंड है। जीन्स से क्या होता है दोस्तों, हमारी पर्सनैलिटी जमती है, हमें दिखने में अच्छा लगता है, सामने वाला व्यक्ति कहता है वाह यार क्या पर्सनैलिटी तेरी भाई, लेकिन उसका नुकसान भी है दोस्तों। क्या होता है ना, पहले लोग फॉर्मल पैंट पहनते थे, लड़कियां वगैरह जो होती थी थोड़ा ढीला ढाला सूट वगैरह पहनती थी, लेकिन अब ये जीन्स का ट्रेंड आया ना, इसमें क्या है ना दोस्तों, हवा नहीं जाती, जिसकी वजह से उस एरिया में ना गीलापन सा रहता है, नमी सी बनी रहती है, जिसकी वजह से वहाँ पे छोटे छोटे दाने हो जाते हैं, इन्फेक्शन हो जाता है और इतनी भयंकर खुजली हो जाती है कि व्यक्ति की छूटे ना छूटे। क्योंकि दोस्तों ये खुजली यदि आप किसी महफिल में बैठे हैं या कहीं अपने फ्रेंड सर्कल में और ये खुजली अगर आ गई तो आदमी को ना बड़ा अंदर से महसूस होता है कि यार मैं कैसे खुजलाऊं, शर्मिंदगी महसूस होती है अंदर से कि यार इस खुजली को कैसे मिटाऊं। क्योंकि दोस्तों ये खुजली होने की वजह से ना उस पार्ट पर जख्म चालू हो जाते हैं, क्योंकि जब ये मीठी मीठी खुजली चलती है तो व्यक्ति बहुत अधिक खुजलाता है और ये दाने होते हैं ना छोटे छोटे, उसमें से पस आने लग जाती है और वो पस यदि हमारे नाखून में लग गई और आपने किसी और एरिए पे खुजलाहट कर ली तो उधर भी इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं। तो पहला, जीन्स पहनना अवॉइड करें या कम करें। दूसरा, अंडरवियर थोड़ा खुला खुला पहने। दोस्तों आजकल क्या है ना, बहुत ज़्यादा टाइट अंडरवियर का ज़माना आ चुका है, जिसकी वजह से भी ना दोस्तों हवा जाती नहीं है और वहाँ पर हमेशा नमी बनी रहती है। दूसरा, जल्दबाजी में हम गीले कपड़े पहन लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, जल्दी हो रही है, अंडरवियर थोड़ा सा गीला रह गया, पहन लिया, बदन को पोछा ही नहीं, कपड़े पहन लिए तो वो अंडरवियर गीला रह गया, बाद में Fungal Infection का रूप ले लेता है। फिर आप क्या करेंगे, दवाइयाँ लगाते रहेंगे, गोलियाँ खाते रहेंगे, फिर इसका इलाज नहीं है। क्योंकि दोस्तों Fungal Infection अगर हो गया तो बड़ी परेशानी आएगी। खैर बात करेंगे आज मैग्नेट थेरेपी में ऐसा कौन सा पॉइंट है जिसको मात्र दबाने से और मैग्नेट लगाने से ये जो Fungal Infection हो गया, Jangho ke bich khujli या जख्म हो चुका है, हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगा।
जी हाँ दोस्तों, इसके साथ साथ आपको जीन्स अवॉइड करनी पड़ेगी। ये जो अंडरवियर पहनते हैं टाइट वाले, इसको अवॉइड करना पड़ेगा। पहले के ज़माने में लोग क्या थे, खुला पहनते थे, मतलब अंडरवियर भी उनका तरह छोटे छोटे खुले खुले होते थे, हवा आनी जानी। लेकिन आजकल फैशन का ज़माना है, जॉकी का ज़माना है, टाइट पहनना है, जीन्स है टाइट होनी चाहिए, टांगे बिल्कुल ऐसी चिपकी हुई दिखनी चाहिए। क्या फ़ायदा भाई, अपने शरीर का नाश कर रहे हो। खैर कोई बात नहीं, अगर प्रॉब्लम आ गई है तो उसका सॉल्यूशन भी है। वो पॉइंट हमारे मिड फिंगर में पड़ेगा। देखिए फर्स्ट ज्वाइंट सेकंड ज्वाइंट के नीचे आएंगे तो ये दोनों ज्वाइंट के जस्ट बे मिड में टुवर्ड्स थंब, थंब की साइड ये पॉइंट है, ये वाला पॉइंट। इन पॉइंट्स पे ना जाए दोस्तों, ये वाला पॉइंट है। देखिए इन दोनों जोड़ों के जस्ट मिड में टुवर्ड्स थंब, थंब की साइड ये पॉइंट है। इस पॉइंट का नाम है दोस्तों एस पी इलेवन। दोनों फिंगर में देखिए यहाँ भी है और यहाँ भी है। आपको क्या करना है, जिम्मे की मदद से ना इस तरीके से डेली दबाना है। तीन से चार मिनट डीप प्रेशर देकर यहाँ, तीन से चार मिनट यहाँ, दो से तीन सेट कीजिए, चार सेट कीजिए, जितना ज़्यादा आप दबाएंगे ना उतनी जल्दी ये प्रॉब्लम ठीक होने लग जाएगी। आप कहते हैं ये अवेलेबल नहीं है, कोई बात नहीं, अंगूठे से आप दबा लीजिए इस तरीके से, बस सिंपल ट्रीटमेंट। जैसे जैसे आप दबाएंगे ये पॉइंट एक्टिवेट हो जाएगा और प्रॉब्लम धीरे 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 ठीक होने लग जाएगी। अब बात करें दोस्तों मैग्नेट थेरेपी की। जी हाँ दोस्तों, मैग्नेट थेरेपी में ऐसी कौन सी मैग्नेट है जिसको लगाकर इस प्रॉब्लम से जल्दी छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों इसके लिए हमें चाहिए ब्यूल मैग्नेट, ये एक तरफ से वाइट और दोस्तों एक तरफ से होती है येलो, और लेंगे दोस्तों सेम पेपर टेप। अब बात करें मैग्नेट कौन सा हिस्सा स्किन को टच करेगा, कौन सा हिस्सा हमें बाहर से दिखेगा। दोस्तों स्किन पे जो टच करेगा इसका वाइट वाला कलर, बाहर से हमें ये येलो दिखेगा। तो ये जो पॉइंट मैंने दिखाया आपको एस पी इलेवन, इसके ऊपर सिंपल लगा दीजिए आप, बस दोनों फिंगर में लगा लीजिए, आठ से दस घंटा लगा के छोड़ दीजिए रात को। फिर देखना कुछ ही दिनों में खुजली ठीक हो जाएगी, इन्फेक्शन हो चुका था वो ठीक हो जाएगा, नमी बनी रहती है, नमी बनना बंद हो जाएगी। लेकिन इसके साथ साथ आपको गीले कच्छे अवॉइड करने पड़ेंगे, जीन्स कुछ दिन के लिए अवॉइड करने पड़ेंगे। मैग्नेट्स मंगाने के लिए संपर्क करें seven eight four double zero four two seven five three. Video अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, फिर मिलूंगा आपसे किसी नई वीडियो पे, किसी नए टॉपिक पे। नमस्कार।